आप करने वाले कि आप एक एंगुलर के एप को as fast as possible कैसे डिप्लाइ कर सकते हैं इंडरेट पर तो जो टूल है उसके लिए हम यूज करने वाले हैं वर्चल जाएंगे और यहां पे एक जैसे कि एक Google clone था मेरा तो मैंने बनाया था तो यह अंगुलर ना बनाया पूरा और यह व्यू जैसर्याइक्ट जैस अब को सपोर्ट करता है तो करना क्या है यहां पे एक एंगुलर में बेसिक अंगुलर प्रोजेक्ट बना के दिखाता हूं को अगर मैं प्रोजेक्ट पर जाओं एंगी न्यू और लेट से डेमो प्रोजेक्ट तो अभी एक डेमो प्रोजेक्ट है अज़स्ट इसकेंड में उधर कर रहा था कुछ अगे तो हमें एक नो मतलब एक बेसिक चाहिए हम मेरे को बाइब करने अगा में और फिर या पको क्या करना है अपकी GitHub account पस्ऐस्च है और यहां पर एक नया repository क्रियेट करना है और ले से नियू रेपाजेट वाला प्राइवेट हो सकता और पब्ली हůं सकता है Haiftा यहाँ पर करूँगा एंजीन न्यू रेपो डेवो इसके बाद हमें से क्रिएट करना है तो क्रिएट करते हैं यह तो बेसिक हो जाएगा और हम जाएंगा अपने गिटब तो यह MPM जैसी प्रोसेस खतम होता है मैं वापस आता हूँ गया अधिया अभी इंस्ट्राव हो जुका तो हम चलते माँ प्रोजेक्ट के अंदर नाम मैंने दिया था डेम प्रोजेक्ट तो यह हमारा डेमो प्रोजेक्ट है तो इसमें जो है हम अगर मैं इसे एंजी सर्फ करूं तो एक बहुत सिंपल सा प्रोजेक्ट होगा और मतलब जो बेसिक आता है तो अगर हम जाए वर्सेल के अंदर तो मैं बता दू यह क्या के सपोर्ट कर रहा है इधर यह इसमें यह सपोर्ट करता है next.js react, next view और Ember मतलब जितने भी यह बैसिकली हर चीज को सपोर्ट करता है ठीक है तो हम जाते हैं अभी यहाँ पे जो है हमें गिट्थब से इसे लिंक करना होगा जैसे न्यूपरोजेक्ट में क्लिक करूंगा तो यह देख सकते हैं मेरा जितना भी रेप तो अभी हम जाते है अपने github पे तो git status करते हैं दिखते कुछ है कि नहीं तो हम जाते हैं यहां पे और हम लिख सकते है git remote add origin और github पे आपको यह एक दम से नहीं मिलेगा अगर आप github पे पहली बार अपलोड कर रहे हैं आपको यह सब कमांड लिखने पड़ेंगा git init यह आप कमांड छोड़ सकते हैं इस अप्शनल and you can do git commit git and this is optional then you can do git remote add origin and before this sorry for that git commit के पहले आपको क्या करना है git add dot करना है okay तो पहला git init git add dot git commit और फिर git remote add origin फिर यह वाला कमांड okay तो यह करने के बाद जैसा भी मैं यहां पर कर रहा हूं git remote push origin master main okay git push origin master क्योंकि मैंने इधर branch main है default branch master होता है तो मैंने master नहीं बनाया है मैंने मतलब में नहीं बनाया है तो मैं master में push कर दूंगा आज तो अभी मैं रिफ्रेश करूंगा यहां पर एंगुलर का प्रोजेक्क बन चुका है फिर आमें इसे करना किया है अगर मैं यहां पर रिफ्रेश करूंगा तो अभी देख सकते हैं यहां पर एंगुलर का सिम्बल आगया है ठीक है एंगी नुडेमो प्रोजेक्ट तो आप इसे इंपोर्ट करना है इंपोर्ट करने के बाद आपको ऐसा कुछ दिख जाएगा आपको क्रियेट टीम पर कुछ निडालना है सिधा स्किप कर दीजे और अगर मैं लिखता हूं यहां पर एंजी न्यू प्रोज अगर यह निम यूनिक होता है तो वह सिधा आजाएगा अगर वह निम यूनिक हुआ अगर आप टेस करना जाए तो मैंसे कर सकता हूं दॉर्ट वर्टसल डॉट अप अगर यहां जैसा भी कुछ नहीं मतलब की मेरा अगर यहां पर प्रोज्ट डॉट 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 अप लिखूंगा तो अगर किसी की साइट खुलती है जैसे अभी इसकी खुल गई तो इससे क्या होगा इस चीज में क्या ओने वाला अगर इसकी साइट खुल गई मतलब की आपके प्रोजेक्ट के आगे कुछ ना कुछ ठीक है तो अभी मैं इसे क्या करूंगा एंग अगर अगर वही नीम से आपको करना है तो कैसे कर सकते हैं आपको एक सिंपल सा यूनिक सा कोई नाम सोचना पड़ेगा फिर हम बिल्ट एन आउटपूट सेंटिक में जाएंगे अगर अगर आपको इसको ओर्राइड करना तो आपको और उड़ेग 마음에 कर सकते हैं एकृप तो अगर इसको अगर दिफाल्ट नीम रंड ऑता है को एंग आप कर इसको नाम नाम उड रेगर यूस कर दो झाह," तो आप इसे बाइडिफॉल्ट जैसे स्टाटिक पेजोटा आप इसे बाइडिफॉल्ट जाए अगर इसे चेड़ जाता क्योंकि अगर कुछ गड़ा हो गया तो डिलेट करके वापस सारे स्टक्स करने पड़ेंगे फिर अम क्या कर सकते से डिप्लॉई और डिप्लॉई करते ही यह थोड़ गुमेगा और फिर यहां पर आजाएगा सब्चूस अब देख सकते हैं फैचिंग सोर्स कोड तो यह बिसिकली सब चीज करेगा और अगर अगर आपने जो है जो है गिटख के ब्रांच पे अगर अगर यह जैसी यह प्रोजेक्ट अलाइव हो जाता है तो यह हमें वेबपीच कुछ ऐसा दिखेगा तो जैसी यह प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है आई कैच्छ आप अप अच्छ पूरा बन जाएगा तो ऐसा करके कुछ आ जाएगा कॉंग्राचुलेशन यू जज डिप् यह प्रोजेक्ट तो वर्सल और आपको डैशपूर्ट बे जाने और अगर आप इस साइट को देखना चाहते हैं आप सिंपली यह पर विजट कर सकते हैं तो देख सकते हैं यह जो साइट है वो अभी लाइव हो चुकी है यही सेम साइड हमारा देम प्रोजेक्ट था और अभी इसे जाके देख सकते हैं यहां कि मुझे ऐसा कुछ प्रोडक्शन ऐसा नहीं रखना है और इसके बाद बिल्ट लॉक्स देख सकते हैं कि आपके बिल्ड में क्या क्या है था जैसे यह सब कंपाईलिशन जो हम करते वह हुआ था ठीक है और एक बात बता दू यह एक सरको ृटा फिस के अंडर तब के साइट पर इफन साइट पर अपने ऐफ ब्रांच टीके त आपके पिक शेने काम करते तो एक नया ब्रांच बना सकते और में पर उसे मास्ट कर देंगा जैसे मास्ट एब मेर जोगा यह जो है साइट के चेंज अपने आप यहां जाएंगे और यह जो वर्सले बिल्कुल फ्री है आपको कुछ क्रेडिट कार्ड यह सब की ज़रुवत नहीं है और तो इस वीडियो के लिए अगली वीडियो में तो इस वीडियो के लिए अगली वीडियो में तिल एन सिया वाव गुड दे